आपने कभी ना कभी साइंस का एक वर्ड जरूर पढ़ा होगा या फिर सुना होगा, इसकी डेफिनेशन भी बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता होगी। वर्ड है इलेक्ट्रोप्लेटिंग। डेफिनेशन यहां पर भी लिखी गई है, मेरा बिल्कुल भी इसको एक्सप्लेन करने का मन नहीं है, ना ही इसको पढ़ने का है। तो इसको किस तरह से समझा जाए, एक एक्सपेरिमेंट करके, एक प्रैक्टिकल परफॉर्म करके। प्रैक्टिकल में हम क्या करेंगे, एक आयरन के टूल पर कॉपर की प्लेटिंग करेंगे सॉल्यूशन से इलेक्ट्रिसिटी पास करके। सो, मेरा नाम है मनदीप और जो भी इलेक्ट्रोप्लेटिंग से रिलेटेड हमारा एक्सपेरिमेंट है इसको शुरू कर देते हैं नेक्स्ट पेज से। सो, सबसे पहले हमारे पास कॉपर सल्फेट है। कॉपर सल्फेट पाउडर को एक बीकर में डाल लेंगे। तीन से चार चम्मच इनफ रहेगा, तो एक चम्मच, दो चम्मच और तीन चम्मच हमने यहाँ पर कॉपर सल्फेट लिया है। अब इसमें पानी डाल देंगे, थोड़ा सा वार्म वाटर रखेंगे ताकि इसको डिसोल्व करना इजी रहे पानी में। अब पानी में बवंडर लेकर आ जाएंगे, बहुत तेजी से इसको मिलाना शुरू कर देंगे और बवंडर बना देंगे पानी का। जब ये पूरी तरह से मिक्स हो जाएगा तो बवंडर शांत होने का इंतजार करेंगे। अब हमें एक गत्ता ले लेना है, अमेज़न की कोई भी बॉक्स होता है उसका इस तरह से हमने गत्ता काट लिया, इसमें दो हमने छेद कर दिए। यहाँ पर हमारे पास है ग्रेफाइट की रोड, इस ग्रेफाइट रोड को एक छेद में डाल देना है, दूसरे छेद में हम डालेंगे ये आयरन का टूल। हमारे पास आयरन का यही टूल था घर पे, आप आयरन नेल भी ले सकते हो। दूसरे छेद में इस आयरन के टूल को डाल देना है, दोनों एक दूसरे से टच नहीं होने चाहिए। अब इसमें से इलेक्ट्रिसिटी हमें पास करनी है, बिजली का झटका इसको देना है। तो हमारे पास रेड वायर है जो कि बैटरी के पॉजिटिव से कनेक्ट किया गया है, इसको हम एनोड कहेंगे। जो पॉजिटिव वाला वायर रेड वायर है इसको हम कनेक्ट कर देंगे ग्रेफाइट रोड से। इसके बाद जो हमारा ब्लैक वायर है वो होगा कैथोड, यानी कि उसको कनेक्ट किया गया है बैटरी के नेगेटिव से। बैटरी का पॉजिटिव हमने ग्रेफाइट रोड से कनेक्ट कर दिया, नेगेटिव हमने आयरन टूल से कनेक्ट कर दिया। अब स्विच ऑन करेंगे। स्विच ऑन करते ही आप ध्यान से देखना है, जूम करके आपको दिखा देता हूं, जो भी हमारी ग्रेफाइट रोड थी उस पर छोटे-छोटे बबल्स बनना शुरू हो गए हैं, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी जो है इस सॉल्यूशन में से पास होना स्टार्ट हो गई है और वो कॉपर और सल्फेट के जो भी आयंस हैं वो बनाएगी और कॉपर के जो आयंस होंगे वो हमारे आयरन वाले इस टूल पर चिपक जाएंगे, इस पे एक लेयर बना लेंगे। बहुत देर हमें वेट करना है, तो अभी वेट करते हैं कुछ देर, इधर उधर देखते हैं, मैं इस सॉल्यूशन को देखता हूं। वेट करने के कुछ देर बाद आप देखेंगे, चलो इसको निकालते हैं, देखते हैं इसको निकाल के, तो आप यहां पर देखो यार, जितना भी हमने ये आयरन टूल डिप किया था इस सॉल्यूशन में, उस पे एक ब्राउन कॉपर की लेयर बन गई है। है ना मजेदार गाइज, किस तरह से Copper plating होती है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग होती है आयरन पर, इससे प्रैक्टिकल से, इस एक्सपेरिमेंट से हमने यहां पर लाइव देख लिया है। ये आपके सामने रिजल्ट है, देख सकते हो एक साइड में इस पे कॉपर डिपॉजिट हो गया है, कॉपर की एक लेयर बन गई है इस आयरन वाले टूल पर। तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग का ये कॉन्सेप्ट जो है ना, इस एक्सपेरिमेंट से क्लियर करना था मुझे आपके लिए। तो I hope Electroplating का ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हुआ होगा, आपको समझ आया होगा। अगर समझ आया है तो इस ज्ञान को अपने तक नहीं रखना है, इस वीडियो को अपने क्लासमेट्स के साथ भी शेयर कर देना है, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह के एजुकेशनल एक्सपेरिमेंट्स में इसी तरह से इसी चैनल पर लेकर आता रहूंगा। सो, इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं आपसे इसी तरह की नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में।